हाय गाइज, मैं UMANATH SINGH आप लोग का अपने यूट्यूब चैनल फन फ्रेंड्स में बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। इसके पहले मैं टेंस की दो वीडियो डाल चुका हूँ, अगर नहीं देखे तो डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा, पहले उसको आप देख लीजिएगा, तभी सब कुछ आज का भी क्लियर होगा। तो आज मैं दोस्तों आपको FUTURE TENSE पढ़ाने जा रहा हूँ और आइए चलिए वीडियो शुरू से देखते हैं। तो future, future tense, future tense का मतलब होता है क्या? FUTURE TENSE मीन्स होता है भविष्य काल, ठीक है, भविष्य, भविष्य काल। तो ये भविष्य काल क्या होता है? मतलब जब आने वाले समय में कोई कार्य हो तो उसे हम क्या कहते हैं? भविष्य काल कहते हैं। When any work happened in coming time is called future tense. तो ये तो समझ गए होंगे भविष्य काल क्या होता है, आने वाले समय में होने वाले कार्य को हम भविष्य काल कहते हैं। तो चलिए अब भविष्य काल का एक एक करके सब पूरा अध्ययन हम करते हैं, पूरा ख़त्म करने की कोशिश करेंगे दोस्तों। तो आइए शुरू करते हैं आगे। तो दोस्तों पहले हमारा FUTURE TENSE का पहला भाग होता है, पहले फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस, ठीक, future indefinite, indefinite, future indefinite tense. तो फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस का मतलब क्या होता है? अनिश्चित भविष्यकाल। तो अनिश्चित भविष्यकाल क्या है? जब भविष्य काल में कोई कार्य अनिश्चित समय से हो तो उसको हम क्या कहते हैं? अनिश्चित भविष्यकाल कहते हैं दोस्तों। तो ये तो उसका डेफिनेशन हो गया। अब आइए इसकी हम पहचान देख लेते हैं कि पहचान क्या है। तो दोस्तों जब हिंदी वाक्य के अंत में गा, गा, गे, गी आदि शब्द आए या होगा, होगा, होगी, होगा, होगी, होगे आदि शब्द आए तो हमें समझ लेना चाहिए कि यह फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस है। तो ये तो क्लियर हो गया। अब आइए इसकी हेल्पिंग वर्ब देख लेते हैं। हेल्पिंग वर्ब क्या होती है? तो हेल्पिंग वर्ब दोस्तों इसकी सिर्फ दो ही होती है। Helping verb, H V helping verb. तो इसकी हेल्पिंग वर्ब कौन कौन सी होती है? एक होती है विल, ठीक, W I double L. Will जो है सबके साथ लगेगा, all subject, all subject, all subject. और दूसरी होती है शैल। तो शैल का प्रयोग सिर्फ दो के साथ होता है, आई और वी, आई और वी इन दोनों के साथ हम क्या लगाते हैं? शैल लगाते हैं। ख्याल रहे, ये हमेशा हर टेंस में, इस फ्यूचर टेंस में आपको यही प्रयोग करना है, अच्छे से याद कर लेना। विल का प्रयोग he, she, it, they, name सबके साथ विल लगाओगे। सिर्फ आई और वी के साथ हम क्या लगाएंगे? शैल का प्रयोग करेंगे। ये कंसेप्ट क्लियर कर लीजिएगा दोस्तों। मतलब आई वी जो है आपका फर्स्ट पर्सन करता है, तो फर्स्ट पर्सन के कर्ता के साथ शैल का प्रयोग और सेकंड और थर्ड पर्सन के साथ विल का प्रयोग हमको करना है। तो ये तो आपका हो गया हेल्पिंग वर्ब। अब चलते हैं इसका अफर्मेटिव सेंटेंस देखते हैं क्या फ्रेम बनता है। अफर्मेटिव सेंटेंस, अफर्मेटिव सेंटेंस का फ्रेम क्या है? तो मतलब स्वीकारात्मक वाक्य। स्वीकारात्मक वाक्य का फ्रेम क्या है आइए समझ लेते हैं पहले। तो पहले तो हमें लिखना है क्या? कर्ता। कर्ता हो गया सब्जेक्ट, प्लस इसके बाद हमको लिखना है क्या? Will shall. Will shall, will shall लिख लीजिएगा, will shall. उसके बाद आपका आता है एम भी फर्स्ट। बहुत आसान है दोस्तों, इसमें आपको मुख्य क्रिया का सिर्फ पहला रूप लगाना है, चाहे कर्ता कोई भी हो चाहे जैसा भी हो, उससे फर्क नहीं, सिर्फ मुख्य क्रिया का पहला रूप लगा देना है। उसके बाद ऑब्जेक्ट आपका जो कर्म बन रहा है उसमें उसको आपको लिख देना है। ऑब्जेक्ट या कर्म या अदर वर्ड जो भी है वो लिख देना, अंत में फुल स्टॉप लगा दीजिए। तो ये इसका फ्रेम हो गया। तो आइए कुछ एग्जाम्पल लेकर इसको हम कंफर्म करते हैं दोस्तों। तो आइए एग्जाम्पल देख लिया जाए। जैसे <coughs> वह, वह एक पत्र, वह एक पत्र लिखेगा, वह एक पत्र लिखेगा। अंत में देखो क्या आएगा, गा आएगा ना, तो गा आ गया तो समझ जाओ कि ये फ्यूचर इंडिफिनिट टेंस हो गया। तो अब इसका अनुवाद कैसे होगा, तो पहले वह की अंग्रेजी जो है वो लिख लीजिए आप। तो वह की अंग्रेजी क्या होती है, ही, ही हो गया। अब ही के साथ सहायक क्रिया क्या लगेगी, विल लगेगी, याद रखना, he will. अब मुख्य क्रिया क्या है, लिखना है, लिखना क्या होता है, write, will, will write a letter, L E double T E R, he will write a letter. अंत में फुल स्टॉप लगा दो, ये आपका हो गया। चलिए कुछ और <coughs> तो जैसे अब दूसरा एग्जाम्पल हमारा है दोस्तों, आ, मैं, मैं, आ, मैं वाराणसी जाऊंगा, मैं वारा, वाराणसी, मैं वाराणसी जाऊंगा, ठीक, मैं वाराणसी जाऊंगा है। अब इसमें भी गा आ गया तो ये फ्यूचर इंडेफिनिट हो गया। तो इसका ये अनुवाद कर लेते हैं, पहले क्या होगा, तो आई जो है बताए थे, आई के साथ सहायक क्रिया क्या लगेगी, शैल लगेगी ना, तो ये हो जाएगा आपका आई, फिर सहायक क्रिया आएगी शैल, आई शैल, फिर मुख्य क्रिया है जाना, जाना की अंग्रेजी क्या होती है, go, I shall go to Varanasi. किसी भी स्थान के पहले हमेशा टू का प्रयोग होता है। अगर जा रहे हैं कहीं पर तो वहाँ पर टू लगाना। वाराणसी अंत में फुल स्टॉप लगा दीजिए। आपका ये ट्रांसलेशन हो गया दोस्तों। तो याद रखना, आई और वी के साथ ही शैल लगेगा, बाकी सबके साथ विल का प्रयोग होगा। तो दोस्तों आइए कुछ यहाँ और मैं आपको कन्फर्म कर देना चाहता हूँ। अब जैसे कल शब्द आता है, क्या है? कल। कल की अंग्रेजी क्या होती है? तो एक तो होती है टुमारो, टुमारो भी होती है T O M O double R O W, ठीक। टुमारो होती है कल की अंग्रेजी एक, और ये कल की अंग्रेजी क्या होती है? ईस्टरडे भी होती है, Y E S T E R D A Y, D A Y. तो ईस्टरडे ये पास्ट टेंस के लिए लगता है, ठीक है। अगर पास्ट टेंस है तो ईस्टरडे लगाएंगे, और फ्यूचर टेंस रहेगा तो कल की अंग्रेजी क्या लगेगी? टुमारो लगेगी। आइए ट्रांसलेशन देखते हैं इसका। तो जैसे है हमारा आ, मैं मैं कल अमेरिका जाऊंगा, अमेरिका जाऊंगा, मैं कल अमेरिका जाऊंगा। अभी देखिए जाऊंगा है मतलब आने वाले समय में होगा काम, तो यहाँ पर कल की अंग्रेजी क्या लिखी जाएगी? टुमारो लिखी जाएगी। तो हो जाएगा I shall, I shall, I shall go to America, America C A America tomorrow, यहाँ टुमारो लिखा जाएगा, T O M double R O W, ये हो जाएगा। ओके, और आइए पास्ट टेंस का भी देखा देते हैं। जैसे यही कह दिया कि मैं मैं कल स्कूल गया, स्कूल गया। अब देखो ये आई ई आ गया तो ये पास्ट टेंस हो गया। तब यहाँ कल की अंग्रेजी अब क्या लिखेंगे आप? ईस्टरडे लिखेंगे। तो ये हो जाएगा क्या? I I went, I went to school, school yesterday, Y E S T E R D A Y, yesterday. अंत में फुल स्टॉप लगा दो, ऐसे आपको कर देना है। तो दोस्तों अब ये तो आई वी का प्रयोग का हो गया। अब आइए इसके ऊपर कुछ एक्सेप्शन है। क्या है एक्सेप्शन? एक्सेप्शन एक्सेप्शन। एक्सेप्शन माने क्या होता है? अपवाद होता है, अपवाद। तो अभी हमने आपको ये बताया आई वी के साथ क्या लगता है? शैल लगता है, बाकी सबके साथ विल लगता है। लेकिन एक्सेप्शन ये है, कुछ परिस्थितियाँ नीचे जो बता रहे हैं ऐसी आती हैं कि आई वी के साथ हम विल का प्रयोग करेंगे और सबके साथ शैल का प्रयोग करेंगे। तो कौन कौन सी कंडीशनें हैं, आइए उसको पहले देख लेते हैं। तो पहला है हमारा डिटर्मिनेशन। डिटर्मिनेशन, डिटर्मिनेशन मतलब होता है निश्चितता। अगर कोई कार्य करने की निश्चित जानकारी मिल रही है तो वहाँ पर आई वी के साथ हम क्या लगाएंगे? विल का प्रयोग करेंगे, बाकी सब शैल का प्रयोग। डिटर्मिनेशन निश्चितता हो गया। दूसरा शब्द आता है हमारा threat, T H R E A T, threat. Threat मतलब धमकी। अगर कोई किसी को धमकी दे रहा है तो वहाँ पर भी आई वी के साथ विल का प्रयोग करोगे, बाकी सबके साथ शैल का प्रयोग करोगे। और तीसरा आता है कि आपका प्रोमिज। प्रोमिज, अगर कोई प्रोमिज मीन्स होता है वादा। अगर वादा कोई कर रहा है किसी से तो वहाँ पर आई वी के साथ विल लगाएंगे, बाकी सबके साथ शैल लगाएंगे। अब इसके बाद आता है विलिंगनेस। विलिंगनेस, विलिंगनेस मतलब होता है रजामंदी। रजामंदी, अगर रजामंदी है दोस्तों तो आई वी के साथ आप विल लगाओगे, बाकी सबके साथ शैल लगाओगे। आइए का एग्जाम्पल देख लेते हैं। जैसे है आ, मैं मैं वाराणसी वाराणसी मैं वाराणसी अवश्य अवश्य जाऊंगा। ठीक है, मैं वाराणसी अवश्य जाऊंगा, ये है हमारा। तो यहाँ पर देखिए वाराणसी जाऊंगा तो, तो शैल लगता, लेकिन कह दिया गया क्या? अवश्य जाऊंगा, निश्चित जाऊंगा, निश्चितता पाई गई है। तो यहाँ पर डिटर्मिनेशन हो गया। तो यहाँ आई के साथ क्या लग जाएगा? विल लग जाएगा दोस्तों। तो आई का क्या ट्रांसलेशन हो जाएगा? I will I will go to Varanasi. Varanasi लिख लीजिए आगे। तो इस तरह से कर लेंगे। अगर आप ये नहीं करना चाहते हैं, सोचते हैं कि नहीं मैं शैल ही करूँगा, तब आपको सर्टनली इसमें लिखना होगा, तब आपको ऐसा भी इसको आप बोल सकते हो। अगर विल नहीं लगा रहे हो तब तो ये हो जाएगा I shall I shall go, I shall certainly, I shall C E R T A I N L Y, certainly माने निश्चित होता है। I shall I shall certainly go to Varanasi, तब ऐसा आपको करना होगा। ठीक है, आइए एक और एग्जाम्पल देखते हैं धमकी के लिए। जैसे वह वह तुम्हें गोली मार देगा, गोली मार देगा, वह तुम्हें गोली मार देगा, ठीक है। यहाँ क्या है, धमकी दे रहे हैं कि वह तुम्हें गोली मार देगा, मैं तुम्हें गोली मार दूँगा अगर तुम ऐसा करोगे, धमकी दी गई है। तो यहाँ पर आई वह के साथ क्या लग जाएगा, सैल लग जाएगा दोस्तों, ख्याल है। तो हो जाएगा ही ही सैल, गोली मारना क्या होता है, shoot, S H double O T, he shall shoot you, he shall shoot you, अंत में फुल स्टॉप लगा तो इससे करना है दोस्तों। तो ये तो एक्सेप्शन की बातें हो गई। अब चलते हैं इसका हम निगेटिव सेंटेंस देख लेते हैं कैसे है निगेटिव। निगेटिव में करना है क्या दोस्तों, आपको आई और वी के बाद सिर्फ नॉट लगा देना है, बाकी जैसा आप कर रहे थे वही करेंगे। तो इसका प्रेम प्रेम हो जाएगा हमारा, पहले सब्जेक्ट हो गया, फिर will shall हो जाएगा आपका, will shall, फिर इसके बाद हम क्या लगा देंगे, इसके बाद नॉट लगाएँगे, और फिर आपका एम भी फर्स्ट आ जाएगा, फिर आपका ऑब्जेक्ट जो है वो आ जाएगा। इस तरह से हम इसका अनुवाद कर लेंगे। तो आइए एक एग्जाम्पल देखते हैं। जैसे <coughs> हम लोग हम लोग वहाँ हम लोग वहाँ नहीं जाएँगे, नहीं जाएँगे, हम लोग वहाँ नहीं जाएँगे, ये हो गया। तो इसका अनुवाद क्या हो जाएगा, वी वी के साथ क्या लगेगा, सेल लगेगा, we shall not go there, we shall not go there माने वहाँ पे फुल स्टॉप लगा दो। तो इस तरह से हम निगेटिव बना लेंगे दोस्तों। अब चलिए इसका इंट्रोगेटिव देख लेते हैं। इंट्रोगेटिव, इंट्रोगेटिव मतलब प्रश्नवाचक वाक्य। तो इंट्रोगेटिव दोस्तों अगर क्या से शुरू है, ठीक है, क्या से शुरू है, यह पार्ट फर्स्ट हो गया, पार्ट फर्स्ट क्या से शुरू हो, तो अगर क्या से शुरू है तो उस वाक्य को हम किससे शुरू करेंगे, विल या सैल। सैल लिखेंगे, उसके बाद हम क्या लिखेंगे, सब्जेक्ट लिखेंगे, सब्जेक्ट, फिर उसके बाद आपका एम भी फर्स्ट आ जाएगा, फिर उसके बाद ऑब्जेक्ट आ जाएगा दोस्तों। ऐसे हमको कर देना है। आइए एग्जाम्पल देखते हैं। जैसे जैसे है क्या, क्या वे लोग, वे लोग किताब, वे लोग पढ़ेंगे, क्या वे लोग पढ़ेंगे। अब दोस्तों इसका जो उत्तर है हम यस नो में दे सकते हैं, ठीक है। जब यस नो में दे सकते हो तो उसको हम will shall से शुरू करेंगे। तो आइए इसका क्या वे लोग पढ़ेंगे, तो इसका अगर पढ़ेंगे तो कहेंगे यस, नहीं पढ़ेंगे तो नो, उत्तर हो गया। तो आइए इसका ट्रांसलेट करते हैं। तो इसका पहले वे लोग है तो आपका विल लगेगा पहले शुरू में, तो हो जाएगा will, will they will they read. अंत में प्रश्नवाचक चिन्ह लगा दो, आपका हो गया ये। ठीक, आइए नेक्स्ट देखते हैं एग्जाम्पल और। हम्म, क्या क्या हम लोग हम लोग आ, क्या हम लोग खेलेंगे, क्या हम लोग खेलेंगे, तो इसका क्या हो जाएगा, क्या हम लोग खेलेंगे, तो शैल से शुरू करेंगे इसको हम, तो हो जाएगा आपका शैल वी प्ले, ये हो गया आपका। अंत में प्रश्नवाचक चिन्ह लगा दो। अब जैसे मान लो और कोई एग्जाम्पल ले लेते हैं, क्या वर्षा होगी, वर्षा, क्या वर्षा होगी, तो इसका क्या होगा, तो पहले इसको हम क्या करेंगे, विल से ही शुरू करेंगे क्योंकि इट है, तो will, will it rain, will it rain, अंत में प्रश्नवाचक चिन्ह लगा दो, काम खत्म। तो चलिए अब ये तो हो गया। अगर दोस्तों प्रश्नवाचक शब्द वाक्य के बीच में आए हो तो उसका हो तो पहले उसकी अंग्रेजी लिख देना, जैसे कि वह, वह वहाँ, वह वहाँ क्यों, वह वहाँ क्यों जाएगा, वह वहाँ क्यों जाएगा, ये है। तो यहाँ देखो वह वहाँ, वहाँ क्यों, क्यों ही प्रश्नवाचक शब्द है, तो पहले इसकी अंग्रेजी आप लिख लो, तो ये हो जाएगा क्या, why, why will he go there. इस तरह से अनुवाद में प्रश्नवाचक चिन्ह लगा दीजिए, कर देना है। अब चलिए इंट्रोगेटिव प्लस निगेटिव अगर रहे तो कर्ता के तुरंत बाद नॉट लगा देना। जैसे आ, है कि तुम लोग, तुम लोग खाना, खाना क्यों, क्यों नहीं खाओगे, तुम लोग खाना क्यों नहीं खाओगे, हैं, तो इसका क्या होगा, तो देखिए खाना क्यों नहीं दोनों है तो पहले क्यों की अंग्रेजी आप लिख लो, तो ये क्यों की अंग्रेजी क्या हो गई, वाई, तुम है तो विल लगेगा, वाई विल यू, अब यू के बाद तुरंत नॉट लगाओ नहीं तो गलत, why will you not eat food, ये आपका अंत में प्रश्नवाचक लगा दो, तो इंटरोगेटिव प्लस निगेटिव भी हो गया। तो अब चलते दोस्तों, ये टेंस तो मैं समझता हूँ आपको समझ में आ गया होगा। अब कंटिन्यूअस की ओर चलो बढ़ते हैं। अब हमारा अगला आता है future, future continuous tense, continuous.
कंटिन्यूअस टेंस इसके माने होता है अपूर्ण भूतकाल। मतलब अपूर्ण भूतकाल क्या होता है? जब भविष्य काल में कोई कार्य जारी हो, लगातार हो रहा हो, तो उसे हम क्या कहते हैं? फ्यूचर कंटिन्यूअस टेंस कहते हैं दोस्तों। तो आइए इसकी हेल्पिंग वर्ब देख लेते हैं क्या होती है। हेल्पिंग वर्ब, तो इसकी दो हेल्पिंग वर्ब होती है, एक होती है will be, will be और दूसरी होती है इसकी शैल बी। ठीक, अगर कर्ता के पहले लाना है तो सिर्फ हमको विल को और शैल को ही लाना है। अब बी जो है आपका कर्ता के बाद रहेगा। अगर नाट भी लगाना है तो विल और बी के बीच में नाट लगाएंगे, शैल और बी के बीच में नाट लगा देना है। ठीक है दोस्तों, तो आइए आगे इसका हम एग्जाम्पल समझते हैं। अफर्मेटिव सेंटेंस लिख लेते हैं। अफर्मेटिव सेंटेंस, अफर्मेटिव सेंटेंस का फ्रेम क्या हो जाएगा? तो पहले फ्रेम हो जाएगा दोस्तों, पहले सब्जेक्ट हम लिखेंगे, फिर उसके बाद क्या लिखेंगे? Will, will be या शैल बी, जैसा आ रहा है कर्ता के अनुसार वैसा लगा दो, शैल बी। फिर उसके बाद क्या हो जाएगा? यम भी फर्स्ट आएगा, फिर उसके बाद ऑब्जेक्ट आ जाएगा आपका। अब आइए चलिए देखते हैं। अब दोस्तों इसका पहचान है कि हिंदी वाक्य अंत में क्या आएगा? रहा होगा, रही होगी, रहे होंगे, ये इसकी पहचान है। इसकी पहचान है। अगर अंत में क्या आ जाए, रहा, रहा होगा, रहा होगा, रही होगी, रही होगी, रहे होंगे, रहे होंगे, ये सभी इसकी पहचान है। अगर ये सभी शब्द अंत में आ रहा है तो समझ जाओ कि फ्यूचर कंटिन्यूअस टेंस है। तो आइए एग्जाम्पल लेकर समझा रहे हैं। जैसे वर्षा, वर्षा हो रही होगी, वर्षा हो रही होगी। तब यहाँ क्या है? रहा होगा, रही होगी क्या? तो पहले इसका क्या लिखेंगे हम? कर्ता लिखेंगे। कर्ता नहीं है तो इट से शुरू करेंगे, तो ये जगह it will be raining, raining. इसमें हमेशा मुख्य क्रिया में रहा रही है तो I N G सब में जुड़ेगा दोस्तों, ख्याल रहे, अंत में फुल स्टॉप लगा लो। अब चलिए और एग्जाम्पल देखते हैं, जैसे कि वे लोग, वे लोग, वे लोग अंग्रेजी पढ़ेंगे, अंग्रेजी, अंग्रेजी पढ़ रहे होंगे, रहे होंगे आ गया, तब भी आपका देखिए रहा होगा, रही होंगे, रहे होंगे आ गया, तो फ्यूचर कंटिन्यूअस टेंस हो गया। तब इसका अनुवाद कैसे होगा? They They will be reading reading English English. ऐसे इसका अनुवाद कर दीजिए। आइए एक आई के साथ वी के साथ शैल का प्रयोग देख लेते हैं। जैसे मैं मैं पूजा मैं पूजा कर रहा हूँगा, मैं पूजा कर रहा हूँगा, रहा हूँगा आ गया तभी आपका फ्यूचर कंटिन्यूअस हो गया। तो चलिए इसका ट्रांसलेशन क्या हो जाएगा, आई शैल बी वर्शिप माने होता है, लेकिन I N G जुड़ेगा इसमें तो ये हो जाएगा वर्शिपिंग। वर्शिप मीन्स होता है क्या, पूजा करना। आप लोग भी बोलिए इसको, आई शैल बी वर्शिपिंग, मैं पूजा कर रहा हूँ। जब बोलोगे दोस्तों तभी कुछ इंग्लिश बोलने आएगा आपको। तो चलते हैं दोस्तों अब, अब इसका निगेटिव सेंटेंस देख लेते हैं। निगेटिव, तो निगेटिव में हमें करना क्या है, हेल्पिंग वर्ब के रूप में will not be या फिर शैल not be का प्रयोग कर देना है, आपका निगेटिव बन जाएगा। तो चलिए एक एग्जाम्पल देख लेते हैं। जैसे है अंधेरा, अंधेरा नहीं हो रहा होगा, अंधेरा नहीं हो रहा होगा, तो या रहा होगा रही हो गया क्या इसमें, तो ये आपका फ्यूचर कंटिन्यूअस हो गया। तो इसमें भी कर्ता नजर नहीं आ रहा है, ये अंधेरा करता नहीं है, इसमें करता है ही नहीं। तो चलिए इसको तो इट से शुरू करेंगे, तो इसका क्या हो जाएगा, it, it will not be getting, getting dark, it will not be getting dark. दोस्तों यहाँ गेटिंग की आप ग्रोइंग भी कर सकते हो, it will not be growing dark, दोनों सही होगा, कोई गलत नहीं काटेगा। तो चलिए एक एग्जाम्पल और देखते हैं। जैसे हम लोग, हम लोग ऊब, ऊब नहीं रहे होंगे, रहे होंगे, हम लोग ऊब नहीं रहे होंगे। ऊबना क्या होता है, बोर होता है, कहते हैं ना बोरिंग हो रहा है एकदम। तो हो जाएगा इसका अनुवाद चलिए करिए क्या होगा, तो वी शैल लगेगा वी के साथ, तो वी शैल नॉट, फिर बी लगाएँगे, we shall not be boring, बोरिंग माने उबना होता है। इस तरह से हम कर लेंगे। तो चलते हैं अब हम इसका इंट्रोगेटिव देख लेते हैं। इंट्रोगेटिव इंट्रोगेटिव तो दोस्तों अगर आपका वाक्य जो है क्या से शुरू है, ठीक है, तो आपको पहले क्या लिख देना है, will will shall में से एक बाहर लाएँगे आप पहले, ठीक है, फिर उसके बाद हमको सब्जेक्ट लिखना है, फिर इसके बाद हमें क्या लगाना है, बी लगा देना है, यही है। उसके बाद आपका एम बी फ़र्स्ट जो है आएगा, फिर I N G भी उसमें आपका जुड़ेगा और उसके बाद आपका ऑब्जेक्ट जो भी है सब लिख दीजिएगा। तो चलिए एग्जाम्पल देख लेते हैं। जैसे क्या क्या वह क्या वह सो सो रहा होगा, क्या वह सो रहा होगा, तो क्या हो जाएगा इसका, तो क्या शुरू है, तो पहले हम क्या करेंगे, हम विल से शुरू करेंगे, तो हो जाएगा will he, फिर इसके बाद बी लगेगा, will he be sleeping, sleeping माने सोना होता है। अंत में प्रश्नवाचक चिन्ह लगा दो, ये आपका बन गया। अब दोस्तों अगर कोई प्रश्नवाचक शब्द जो है वाक्य के बीच में आ जाए तो उसकी अंग्रेजी पहले लिखेंगे। जैसे है कि आ, हम लोग हम लोग प्रार्थना प्रार्थना नहीं, ओ सॉरी, हम लोग प्रार्थना, रुक जाओ दूसरा लिखते हैं, हम लोग प्रार्थना कहाँ कर रहे होंगे, ये है हमारा। तो इसका क्या हो जाएगा अनुवाद, तो कहाँ आया तो पहले कहाँ की अंग्रेजी लिख लीजिए, वेयर, वेयर, फिर सेल लगा देंगे क्योंकि वी है, वेयर सेल वी, फिर उसके बाद वी लगाएँगे, बी, अब प्रे माने होता है प्रार्थना, I N G करिए इसमें प्रेइंग, तो क्या हो जाएगा, where shall we be praying. आप लोग भी बोलिए तभी इंग्लिश बोलने आएगा। तो चलते हैं अब नेक्स्ट देख लेते हैं। इंट्रोगेटिव प्लस नेगेटिव अगर रहेगा तो कर्ता के तुरंत बाद नॉट लगा देना। तो जैसे है कि वह वह क्रिकेट वह क्रिकेट क्यों क्यों नहीं खेल रहा होगा, ये हो गया। तो इसका क्या हो जाएगा, तो क्यों आया तो पहले क्यों की अंग्रेजी आप लिख लो, वाई वाई will ही, फिर नॉट लगा दीजिए तुरंत बाद, not be playing playing cricket, C R I C K E T, अंत में फुल स्टॉप प्रश्नवाचक चिन्ह लगा दीजिए, काम आपका हो गया। तो मैं समझता हूँ कि ये भी आपको समझ में आ चुका होगा, कंप्लीट हो गया ये भी। अब चलते हैं फ्यूचर परफेक्ट टेंस की तरफ। तो अब हमारा आता है future future perfect tense, perfect perfect tense. तब इसका मतलब होता है पूर्ण भविष्य काल। पूर्ण भविष्य काल होता है क्या दोस्तों? जब भविष्य काल में कोई कार्य पूर्ण रूप से समाप्त हो चुका हो तो उसे हम क्या कहते हैं? फ्यूचर परफेक्ट टेंस कहते हैं दोस्तों। तो आइए पहले इसकी पहचान देखते हैं क्या होती है। जब हिंदी वाक्य अंत में क्या आ जाए, चुका होगा, चुका होगा, चुकी होगी, चुकी होगी, या होगा, या होगा, ई होगी, ई होगी, ए होंगे, ए होंगे, ये सब भी शब्द आ जाए तो आपको समझ लेना चाहिए कि यह फ्यूचर परफेक्ट टेंस है। तो पहचान तो आ गई आपको। अब आइए हेल्पिंग वर्ब इसकी देख लेते हैं क्या होती है हेल्पिंग वर्ब इसका। तो इसकी दो हेल्पिंग वर्ब होती है दोस्तों, एक होती है will be, will have और दूसरा होता है शैल हैव. ठीक है, शैल हैव. तो सिर्फ आई और वी के साथ ही हम क्या लगाएंगे, शैल हैव लगाएंगे, बाकी के साथ है क्या लगाएंगे, will have लगा दीजिएगा। ये तो हो गया। अब चलते हैं इसका लेते हैं हम affirmative sentence, affirmative, affirmative sentence, affirmative sentence क्या है दोस्तों, आइए समझते हैं इसका फ्रेम। इसका पहले स्ट्रक्चर लेते हैं, स्ट्रक्चर बनावट कैसी होगी, स्ट्रक्चर। तो स्ट्रक्चर में दोस्तों हमें लेना क्या, पहले तो सब्जेक्ट हमको लिख लेना है, फिर उसके बाद will have, will have या फिर शैल हैव जो है वो लगा दो आप, शैल हैव. फिर उसके बाद क्या है, यम भी थर्ड लाना है, तीसरा रूप लाना है पर, ठीक है, यम भी थर्ड तीसरा रूप। फिर उसके बाद क्या करना है आपको, ऑब्जेक्ट लगा देना है, ठीक। अंत में फुल स्टॉप लगा दीजिए, आपका काम हो गया। तो आइए एक एग्जाम्पल देखते हैं। जैसे वह, वह अपना, अपना कार्य, वह अपना कार्य पूरा कर चुका होगा। वह अपना कार्य पूरा कर चुका होगा। तो क्या होगा? कार्य करना क्या होता है? वर्क हो जाएगा। और तो इसका पूरा करना क्या होता है? कंप्लीट तो हो जाएगा। He he had he will he will have completed हो जाएगा। कंप्लीट माने पूरा करना। कंप्लीटेड कंप्लीटेड his work. ऐसे इसको आपको कर देना है। तो दोस्तों इधर सिंपल सेंटेंस था। तो अब इसमें भी जैसे हम आपको पास्ट परफेक्ट में पढ़ाए थे डबल सेंटेंस, मिक्स सेंटेंस, तो उस तरह इसमें भी मिक्स सेंटेंस आता है। तो आइए मिक्स्ड सेंटेंस अगर आपका आ गया मिक्स्ड सेंटेंस, तो मिक्स्ड सेंटेंस मतलब मिश्रित वाक्य। मिश्रित वाक्य में दो काम साथ में होंगे दोस्तों। तो चलिए इसका नियम पहले आप लोग लिख लीजिए मिक्स सेंटेंस का, कि जब भविष्य काल में दो कार्य एक साथ हो रहे हो तो जो कार्य दोस्तों पहले होता है उसे हम पहले फ्यूचर परफेक्ट टेंस में तथा जो कार्य बाद में होता है उसे बाद में प्रेजेंट इंडिफिनिट टेंस में लिखते हैं, ठीक है। और दोनों वाक्यों को हम बिफोर से जोड़ देते हैं, ये तो इसका नियम हो गया। तो इसका स्ट्रक्चर हल्का सा लिख लीजिए। स्ट्रक्चर आपका बन जाएगा इसका क्या, इसका स्ट्रक्चर हो जाएगा कि पहले तो हम लिखेंगे कौन सा tense, future future perfect tense लिखेंगे दोस्तों, ठीक है, परफेक्ट टेंस। फिर प्लस उसके बाद हम बिफोर लगा देंगे, बिफोर बिफोर, फिर उसके बाद क्या लिखेंगे, present, ओ present indefinite tense, indefinite, present indefinite tense लिखाएगा। तो जो काम पहले हुआ है उसको पहले फ्यूचर परफेक्ट में, और जो काम बाद में हुआ उसको हम प्रेजेंट इंडिफिनिट में लिखेंगे। दोनों टेंस साथ में चलेंगे यहाँ पर। तो आइए एक एग्जाम्पल लिख के देखते हैं। जैसे <coughs> मेरे मेरे स्टेशन मेरे स्टेशन पहुँचने से पहले पहुँचने से पहले रेलगाड़ी रेलगाड़ी जा चुकी होगी, जा चुकी होगी, ठीक है। मतलब आप स्टेशन पहुँच रहे हैं उससे पहले रेलगाड़ी हमारी जो है जा चुकी थी। तो अब इसका कैसे अनुवाद होगा, तो चलिए इसको शुरू करते हैं। तो इसमें देख रहे हैं कि रेलगाड़ी जा चुकी होगी, तो रेलगाड़ी पहले जा रही है तो उसको को पहले लिखना है फ्यूचर परफेक्ट में, और स्टेशन पर आप बाद में पहुँच रहे हो। मेरे स्टेशन पहुँचने से पहले रेलगाड़ी जा रही है, रेलगाड़ी पहले जा रही है तो उसको फ्यूचर परफेक्ट में आपको करना है, और बाद वाले स्टेशन पहुँच रहे उसको प्रेजेंट इंडिफिनिट में। तो चलिए इसका करते हैं कैसे होगा यह। तो दोस्तों आइए तो फिर शुरू करते हैं। The the train the train train हो गया, इसके साथ सहायक क्रिया क्या लगेगी, विल है। The train will have. अब दोस्तों रेलगाड़ी जा रही है तो गो नहीं करेंगे, कोई आदमी या कोई चीज़ ऐसी जा नहीं रही है। रेलगाड़ी क्या करती है, प्रस्थान करती है। तो प्रस्थान करने की अंग्रेजी क्या होती है, डिपार्ट होती है। हमेशा डिपार्ट लिखना, बस जा रही है, रेलगाड़ी जा रही है तो डिपार्टेड हो जाएगा, D E P A R T E D. The train departed before से जोड़ दीजिए दोनों को, before before I reach at station, S T A T I O N, station अंत में फुल स्टॉप लगा दो। तो इस तरह से हम इसको मिश्र सेंटेंस जो है उसका हम करेंगे दोस्तों। तो ये हो गया आपका। <coughs> अब चलते हैं इसका हम निगेटिव देख लेते हैं। निगेटिव, अब दोस्तों निगेटिव रहेगा तो उसी में विल हैव और सेल, विल और सेल के बाद नाट लगा देना, बाकी सब पहले की तरह जो करे थे वैसे ही आपको करना है। तो आइए एग्जाम्पल लेकर के हम समझा देते हैं। जैसे कि मेरे मेरे घर पहुँचने से पहले, पहुँचने से पहले वह सो चुका होगा, सो चुका, वह सो नहीं चुका होगा, सो नहीं चुका होगा। ये है, मेरे घर पहुँचने से पहले वह सो नहीं चुका होगा या वह नहीं सो चुका होगा। तो वह अब नहीं को छोड़ो, पहले उतना ही लीजिए, वह सो चुका होगा, ये काम पहले हो रहा है तो पहले इसी का लिख लीजिए फ्यूचर परफेक्ट टेंस में। तो ये हो जाएगा ही ही will not, अब इसके बाद हैव लगा दीजिए, he will not have sleep slept slept होता है, slept before Before I reached reach before I reach at home. मेरे घर पहुँचने से पहले वह सो नहीं चुका होगा। अंत में फुल स्टॉप लगा दीजिए, आपका ये हो गया। अब आइए एक इंट्रोगेटिव प्लस निगेटिव सब कुछ एक में बता देते हैं दोस्तों। तो इसमें भी वही कर्ता के तुरंत बाद नॉट लगा देना, बाकी सब कुछ जो है पहले पढ़ाए थे उसी तरह से करना है। तो जैसे आप देख लेते हैं हमारा इंट्रोगेटिव सेंटेंस है, इंट्रोगेटिव प्लस निगेटिव सब एक साथ बता दे रहे हैं। तो आइए एग्जाम्पल लेते हैं एक, समझते हैं। जैसे कि वर्षा वर्षा होने होने से पहले, वर्षा होने से से पहले तुम लोग तुम लोग क्यों नहीं आ चुके होगे? क्यों नहीं आ चुके होगे? तो देखिए पहले तुम लोग आ चुके हो कि इसी को हमें पहले करना, क्योंकि वर्षा होने से पहले क्यों नहीं आ चुके थे, तो इसी को हम पहले लिखेंगे। तो क्यों आया है ना, तो पहले क्यों की अंग्रेजी हम लिख लेंगे इस बीच में, चाहे जहाँ भी प्रश्नवाचक शब्द होगा पहले उसकी अंग्रेजी हम लिखेंगे। तो why why will you, अब यू के तुरंत बाद नॉट लगा दीजिए, you not come. अब देखिए इसका रूप चलता है come came come, come before, before. अब वर्षा होती है इतना अनुवाद करो, वर्षा होने से पहले मतलब वर्षा होती है इतना, प्रेजेंट डेफिनेट में जाएगा। बिफोर it rains, अब इट है तो एक क्वेश्चन तो यहाँ क्या हो जाएगा रेंस, यस से यस जुड़ जाएगा। तो इस तरह से दोस्तों हम अंत में पुलिस प्रश्नवाचक चिन्ह लगा दो। तो हम प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस का जो है, सॉरी परफेक्ट टेंस का अनुवाद करेंगे। अब हमारा ये भी टेंस क्लियर हो चुका है। अब चलते हैं लास्ट है अब आपका फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस। कौन सा है? Future perfect, future perfect continuous tense, continuous tense. तो फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस का मतलब होता है कि पूर्ण, पूरा अपूर्ण, पूरा अपूर्ण भविष्यकाल। मतलब कि जब भविष्य काल में किसी दिए हुए समय से कोई कार्य जारी हो तो उसे हम क्या कहते हैं, फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस कहते हैं दोस्तों। अब आइए इसकी पहचान देख लेते हैं क्या है। तो दोस्तों इसमें रहा होगा आएगा, इसमें भी रहा होगा है, रहा होगा, रहा होगा, रही होगी रही होगी, रहे होंगे रहे होंगे। अब प्लस टाइम रहेगा दोस्तों इसमें, प्लस टाइम भी लगा रहेगा तो आपको समझ लेना है कि यह फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस है। तो आइए अब इसकी हेल्पिंग वर्ब हम देख लेते हैं। तो हेल्पिंग वर्ब दोस्तों इसकी दो ही होती है, वही सब है। एक होती है हमारा will will have been और दूसरी होती है शैल have been, ठीक, शैल have been. तो आई और वी के साथ क्या लगेगा? शैल have been लगेगा। आई और वी के साथ हम शैल have been का प्रयोग करेंगे और बाकी सभी के साथ आल के साथ किसका प्रयोग होगा? Will have been का प्रयोग होगा। दोस्तों कर्ता के पहले अगर लाना है, प्रश्नवाचक वाक्य है, तो इसी विल को ही सिर्फ बाहर लाएंगे और इसमें सिर्फ हम शैल को ही बाहर लाएंगे, ठीक है। और have been जो है कर्ता के बाद रहेगा, ध्यान रहे नहीं तो गलत हो जाएगा। और इसके बाद जो है प्रश्न निगेटिव बनाना है तो इन्हीं बीच में ही नाट लगा देना है आपको दोनों के। तो आइए चलिए एग्जाम्पल लेकर के समझते हैं कुछ। अब इसका हमारा अफर्मेटिव सेंटेंस आ गया। अफर्मेटिव अफर्मेटिव सेंटेंस समझते हैं। आइए चलिए फ्रेम इसका स्ट्रक्चर क्या होगा, स्ट्रक्चर बनावट इसकी क्या होगी अब, तो दोस्तों बनावट इसका हो जाएगा तो पहले तो हम सब्जेक्ट लिख लेंगे, फिर इसके बाद हो जाएगा आपका हेल्पिंग वर्ब जो लगा रहे हो will have shall है वो हो जाएगा। फिर आपका एम भी फर्स्ट लिखेंगे और उसमें प्लस I N G जोड़ दीजिएगा, मुख्य क्रिया में I N G जुड़ेगा। फिर इसके बाद आपका आ जाएगा ऑब्जेक्ट, फिर इसके बाद आप क्या आ जाएगा सिंस फार, इसमें भी लगेगा सिंस फार, सिंस फार होगा। फिर उसके बाद लास्ट में टाइम लग जाएगा आपका, ट्रांसलेशन हो गया। तो आइए चलिए इसका एक एग्जाम्पल देखते हैं। जैसे <coughs> वे लोग वे लोग सुबह सुबह से सुबह से आ, वे लोग सुबह से गपशप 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 कर रहे होंगे, ठीक। वे लोग सुबह से गपशप कर रहे होंगे, गपशप का चैटिंग होता है, बकवास। तो इसका क्या हो जाएगा, they They will have they will have been chatting chatting since morning since morning ये हो गया। अब सिंस फार का प्रयोग अगर आपको पढ़ना है तो आपकी पहली वीडियो में जो डाला हूँ उसमें अच्छे से इसके बारे में बताया हूँ, उसको आप डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, वहाँ से समझिए लिंक। चलिए एक और देखते हैं दोस्तों। दोस्तों अगर एक समय नहीं दिया है, ठीक है, तो समय नहीं दिया है तो तीनों टेंसों में दोस्तों बता दे रहा हूँ ता लग जाएगा। जो रहा है रही है तो वहाँ क्या हो जाएगा, ता रहा है ती रही है, तो क्या रहेगा जैसे, और था वाला है तो ता रहा था ती रही थी हो जाएगा। और इसमें क्या हो जाएगा, अगर समय नहीं है, अगर समय न हो तो पहचान क्या हो जाएगी, ता रहा होगा, ता रहा होगा, ती रही होगी, ती रही होगी, ते रहे होंगे, ते रहे होंगे, ये सभी पहचान आएंगे, ठीक है। यही तरह से तीनों टेंस में हो जाएगा, तब समय नहीं रहेगा। आइए कि एग्जाम्पल देखते हैं इसका। जैसे वह वह रोता वह रोता रहा होगा, वह रोता रहा होगा। अब देखिए इसमें क्या हो, बहुत ही ध्यान से समझिएगा, नहीं तो आप कंफ्यूज जाओगे कि ये आपका तो फ्यूचर कंटिन्यूअस लग रहा है, समय तो है नहीं, कंटिन्यूअस में कूद जाओगे हो जाएगा गलत। वह रोता रहा होगा, इसमें अंत में क्या है, ता रहा होगा है ना, तो समझ जाओ कि ये क्या है, फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस है, न कि फ्यूचर कंटिन्यूअस है। अगर वह रो रहा होगा तब तो फ्यूचर कंटिन्यूअस होता, दोनों में भी कर दे रहा हूँ। तो इसका अनुवाद क्या हो जाएगा, he he will have been weeping weeping he will have been weeping. तो इस तरह से होगा। अगर दोस्तों वही ता न रहेगा तो आपका कंटिन्यूस हो जाएगा, तब कैसे अनुवाद करेंगे। तो जैसे यह कह दिया कि वह रो रहा होगा, अब देखिए इसमें क्या है, ता नहीं ना है, रो रहा होगा, तो ये आपका फ्यूचर कंटिन्यूअस हो गया, तो इसमें सहायक क्रिया क्या लग जाएगी, will be shall be होगी। अगर ता लग गया तो will have been shall have been लगेगा। दोस्तों मैं आपको पढ़ा नहीं रहा हूँ, सिखा रहा हूँ, जुबानी याद कर रहा हूँ, रटा रहा हूँ इंग्लिश एकदम। तो ये आपका हो जाएगा he he will He will be weeping weeping clear. अगर यहीं पर ता होगा तो यहीं पर हो जाएगा will have been weeping. अगर ता नहीं है तो समझ जाओ कि फ्यूचर कंटिन्यूस है तो will be weeping, shall be weeping, जो भी है करना कर लीजिएगा दोस्तों। अब चलते हैं निगेटिव सेंटेंस समझते हैं इसका। निगेटिव, तो निगेटिव में करना क्या है, इसमें हेल्पिंग वर्ब के रूप में आपको लगा देना है will not have been, will not have been और शैल not have been का हेल्प प्रयोग कर दो, शैल not have been, ठीक, इसी का प्रयोग कर देना है। और उसके बाद बाकी जैसे आपने पढ़ा वैसे ही कर देना है, आपका ट्रांसलेशन हो जाएगा दोस्तों। तो आइए चलिए एग्जाम्पल लेकर के समझते हैं। तो आइए एग्जाम्पल देखते हैं इसका। एग्जाम्पल, एग्जाम्पल, एग्जाम्पल मतलब होता है उदाहरण। उदाहरण आइए समझते हैं इसका। तो उदाहरण जैसे है कि वह, वह खाना नहीं, वह खाना सुबह, वह खाना सुबह से नहीं पका रही होगी, वह खाना सुबह से नहीं पका रही होगी। तो देखो नहीं आ गया है तो इसमें वही सहायक क्रिया will not have been का प्रयोग कर दो। तो यहाँ पका रही होगी तो लड़की है दोस्तों, तो सहायक क्रिया क्या लगेगा करता, सी हो जाएगा। She will not have been cooking, cooking food. लो आपका ये हो गया। इस तरह से आपका प्रयोग कर देना। अब चलते हैं इंट्रोगेटिव की तरफ दोस्तों। इंट्रोगेटिव सेंटेंस, इंट्रोगेटिव में दोस्तों करना है क्या आपको कि अगर क्या से शुरू है, क्या है, क्या से शुरू है, तो पहले ही हम विल या शैल को पहले ले आएँगे, ठीक है, विल या शैल को पहले लाएँगे, उसके बाद आपका सब्जेक्ट जो है वो जाएगा, फिर उसके बाद have been लगेगा, ठीक है। तो आइए एग्जाम्पल देखते हैं इसका। अगर प्रश्नवाचक शब्द भी वो आ गया है तो उसको पहले लिखेंगे। तो पहले क्या से देखते हैं, जैसे क्या, क्या आ, वह वह दो वर्ष दो वर्ष से पढ़ रहा होगा, पढ़ रहा होगा। तो क्या हो जाएगा इसमें, क्या शुरू है तो विल शैल को एक बाहर लाइए, तो वह है तो विल लगेगा, will will he, फिर उसके बाद हैव बीन लगा देंगे यहाँ, will he have been reading reading for two years, अंत में प्रश्नवाचक चिन्ह लगा देंगे। ये भी आपका हो गया। अब मान लीजिए दोस्तों प्रश्नवाचक शब्द वाक्य के बीच में आ गया तो क्या करेंगे, तो उसकी अंग्रेजी आप पहले लिखेंगे। जैसे कि हम लोग हम लोग कक्षा में कक्षा में शोरगुल शोरगुल सुबह शोरगुल सुबह से क्यों कर रहे होंगे, ये है आपका। तो पहले हम क्या लिखेंगे, क्यों है तो क्यों की अंग्रेजी पहले लिख लो आप, तो हो जाएगा वाई, अब हम लोग है तो शैल लगेगा, वाई शैल वी, अब इसके बाद हैव बीन जोड़ लीजिए आप, have been making making a noise a noise in the class since morning since morning, अंत में प्रश्नवाचक लगा तो काम हो गया आपका, वेरी सिंपल। अगर दोस्तों इसमें <coughs> कब कितना कितनी कितनी ये सब आ गया है तो उसकी अंग्रेजी हाउ मच हाउ मेनी लिखी जाएगी, वो लिख लीजिए। तो जैसे आपका हो गया तुम तुम दो दिन से, तुम दो दिन से कितना दूध कितना आम खा रहे होगे, ये आ गया। तो अब इसमें आम को गिन सकते हैं, इसलिए कितना कितनी अंग्रेजी क्या होगी, हाउ मैनी लगेगा। तो ये हो जाएगा क्या, how many How many mango mango how many mango तुम है तो विल लग जाएगा, विल. अब देखो ये मैंगो जो है ना, ये इसका नाउन है, तो इस नाउन को इसके साथ ही लिखना, नहीं तो गलत हो जाएगा। Will you have been eating for two days, अंत में प्रश्नवाचक लगा दीजिए। तो इस तरह से हो जाएगा दोस्तों। अगर दोस्तों इंट्रोगेटिव प्लस निगेटिव दोनों आ गया तो कर्ता के तुरंत बाद नाट लगा देना, बाकी सब जैसे पढ़े वैसे कर देना। तो जैसे है कि हम्म, आ, ए ये बच्चे ये बच्चे दस दिन से दिन से क्यों नहीं पढ़ रहे होंगे। ठीक है, ये बच्चे दस दिन से क्यों नहीं पढ़ रहे होंगे। अगर वे बच्चे होगा तो दे मत लिखना दोस्तों, दोज लिखना, और ये है तो दीज हो जाएगा। तब पहले क्यों है तो क्यों की अंग्रेजी पहले लिखो, तो जगह वाई, फिर ये बच्चे हैं तो विल लगेगा, वाई विल, फिर उसके बाद दीज चिल्ड्रेन लिखेंगे एक साथ, these children, why will these children, these children, अब नॉट लगा दो इसके बाद नॉट, फिर have been, have been reading, reading since, दस दिन से है तो सिंस नहीं होगा, फार लगेगा, फार टेन, टेन डेज, अंत में प्रश्नवाचक चिन्ह मार दीजिए दोस्तों। तो इस तरह से आप सभी ट्रांसलेशन कर सकते हैं दोस्तों। तो हमें उम्मीद है कि हमारी ये मेहनत जो है ख़राब नहीं जाएगी, वेस्ट नहीं जाएगी। मैं बहुत ही मेहनत करके वीडियो बना रहा हूँ और आप लोग पूरा देखिए और अपने दोस्तों में फटाफट शेयर कीजिए। सभी लोग इंग्लिश से बोलना सीख लीजिए, पूरे भारतवर्ष में एकदम छा जाए वीडियो मेरी। सबको खूब शेयर कीजिए, इंस्टाग्राम, फेसबुक, व्हाट्सएप जितना हो सके दोस्तों। और मैं आपके साथ हूँ। और दोस्तों अगर आप चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं कर रखे हो तो प्लीज़ उसको सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन आएगा बगल में उसको दबा दीजिए, ताकि ऐसी अगली वीडियो जब हम डालें तो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल सके और आप हमारी वीडियो को देख सके दोस्तों। तो अगर वीडियो पसंद आई है तो उसको लाइक मार दीजिए एक हमें तुरंत अभी एक लाइक दीजिए ज़रूर, लाइक करिए और इसको सब्सक्राइब कर दीजिए यूट्यूब चैनल को हमारे, सब्सक्राइब कीजिए और उसके बाद बेल आइकन आएगा उसको भी दबा दीजिएगा, बेल आइकन दबा दीजिए और शेयर भी कर दीजिए जितना हो सके। ओके दोस्तों, तो keep on watching my video, thanks for watching my video. अगली वीडियो में कुछ नया लेकर मिलते हैं आपके सामने, तब तक आप अपनी तैयारियां करते रहिए, जुटे रहिए, लगे रहिए दोस्तों। भगवान आपके साथ है, मैं आपके साथ हूँ। Okay, have a nice day.
Channel को सब्सक्राइब कर दीजिए, बगल में घंटी बजा दीजिए, लाइक कमेंट और share.
Thanks for watching us. Like comment share और सब्सक्राइब करना न भूले था, साथ में बेल आइकन जरूर दबा दीजिए।